हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम इंटीग्रेशन का एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर रहे हैं। और देखो क्वेश्चन में आपको इंटीग्रेशन करना है cos five x plus cos four x upon में one minus two cos three x का, ठीक है। तो इसे कैसे स्टार्ट करेंगे? Cos five x plus cos four x, यहाँ पे हम cos A plus cos B का फॉर्मूला अप्लाई करते हैं, ठीक है, क्योंकि उसके अलावा कोई और फॉर्मूला लग ही नहीं सकता। अब cos A plus cos B is equal to क्या होता है, two cos of A plus B by two into cos of A minus B by two, ये फॉर्मूला होता है। ये हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा two cos by five x plus four x कितना हो गया, nine x by two into में cos five x minus four x कितना हो गया, x by two whole upon में वन माइनस का टू कॉस थ्री एक्स, ठीक है जी, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ऊपर तो वैल्यू आ गई, नीचे कॉस थ्री एक्स लिखा हुआ है, ठीक है। कॉस थ्री एक्स को हम लोग हाफ एंगल की फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे क्योंकि ऊपर जो एंगल है वो अपॉन में टू अपॉन में टू है। अब देखो कॉस टू ए का एक फॉर्मूला होता है कॉस की फॉर्म वाला, two cos square A minus one. अगर हम इसको हाफ एंगल में कन्वर्ट करेंगे, मतलब ए की जगह ए बाई टू रिप्लेस करेंगे, तो ये बन जाएगा cos A is equal to two cos square A by two minus one. तो ये फॉर्मूला हम यहाँ पे अप्लाई करते हैं, एक ही जगह पे क्या वर्क करेगा, थ्री एक्स, तो यहाँ पे आएगा two cos nine x by two into cos x by two whole upon में वन माइनस का टू, यहाँ पे आएगा two cos square three x by two minus one d x, ठीक है। अब इसको मल्टीप्लाई कराते हैं तो आएगा two cos nine x by two और cos x by two, multiply कराएंगे तो देखो क्या आएगा, माइनस का फोर और प्लस का टू, प्लस का टू और वन थ्री, थ्री माइनस का four cos square three x by two, ठीक है जी। अब देखो जो नीचे जो आपकी फॉर्म लिखी हुई है ऐसा कॉस थ्री के फॉर्मूले में आता है, ठीक है। मैं आपको पहले लिखता हूँ कॉस थ्री का फॉर्मूला। देखो cos three is equal to होता है four cos cube A minus three cos A, ठीक है। अगर यहाँ से हम कॉस को ले लेंगे ना, माइनस का कॉस को ले लेंगे तो ऐसा आ जाएगा, तो ठीक है। तो हम इसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पे cos nine x by two लिखा हुआ है, इसको हम थ्री इंटू में थ्री एक्स बाई टू लिख सकते हैं, उससे कॉस थ्री का फॉर्मूला ऊपर लग जाएगा और नीचे वाली वैल्यू कट सकती है उससे। देखो हम लोग इसको लिखेंगे क्या, कॉस थ्री इंटू में थ्री एक्स बाई टू, Cos x by two whole upon में थ्री माइनस का four cos square three x by two ठीक है, अब कॉस थ्री ए का फॉर्मूला ये हम अप्लाई करेंगे तो आएगा टू यहाँ पे four cos cube three x by two minus का three cos three x by two into में कॉस एक्स बाई टू और होल अपॉन में होल अपॉन में थ्री माइनस का four cos square three x by two ठीक है। इसके बाद यहाँ से देखो cos three x by two common आ रहा है। जैसे हम यहाँ पे cos three x by two common लेंगे तो ब्रैकेट में बचेगा four cos square three x by two minus का थ्री एंड में कॉस एक्स बाई टू और अपॉन में अपॉन में आएगा थ्री माइनस का four cos square three x by two ठीक है जी। अब देखो ये और ये सेम है, बस माइनस का डिफरेंस है, तो अगर मैं इसको इससे कैंसिल आउट करता हूँ डायरेक्ट तो माइनस वन आ जाएगा, ठीक है। तो माइनस वन तो बाहर आ जाएगा। उसके बाद देखो यहाँ क्या बचेगा, माइनस आ गया बाहर, यहाँ बच गया two cos three x by two into cos x by two d x, ठीक है। अब यहाँ पे टू कॉस ए कॉस बी हम अप्लाई कर सकते हैं, वो फॉर्मूला क्या होता है लिख देता हूँ। Two cos A cos B is equal to होता है cos of A plus B and plus cos A minus B, ठीक है जी। तो टू कॉस ए, ये ए और ये बी, तो ये आएगा माइनस का यहाँ पे cos A plus B three x by two और एक्स बाई टू, ये ऐड होके आ जाएगा टू एक्स प्लस का cos A minus B three x by two और माइनस का एक्स बाई टू, ये हो जाएगा एक्स, तो यहाँ पे आ जाएगा एक्स, ठीक है। तो माइनस का कॉस का इंटीग्रेशन होता है साइन टू एक्स अपॉन में टू, एंगल का नीचे टू और प्लस का साइन एक्स प्लस का सी, ठीक है। ये हमारा आंसर आ गया इसका, ठीक है।